railwaystation पर घटी थी ऐसी घटना जहां 42 सालों तक नहीं रुकी कोई ट्रेन, बड्ढे बड्ढे अधिकारी कांप गए। भारतीय रेलवे इन दिनों काफी चर्चा का विषय बना हुआ है। रेल हादसे काफी दुर्भाग्यपूर्ण होते हैं और सरकारें इस पर हमेशा से ही बेहतरी के लिए लगी होती हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि भारत का एक अकेला railwaystation है जहां 42 सालों तक कोई ट्रेन नहीं रुकी है? इसका कारण भी बड्ढा ही डरावना है, बेगुनकोदर railwaystation. Railwaystation तो वैसे भी ट्रेन के रुकने के लिए होते हैं ताकि यात्री चढ़ें और उतरें, लेकिन भारत में अकेला ऐसा railwaystation ऐसा है जहां एक बार ऐसी घटना हो गई थी कि वहां कोई ट्रेन ही नहीं रुकती थी। इसका कारण भी बड्ढा ही रोचक है। यह railwaystation पश्चिम बंगाल के पुरुलिया जिले में है। इसका नाम बेगुनकोदर railwaystation है। संथाल की रानी लाचन कुमारी ने 1960 में इसे शुरू कराया था। कुछ सालों तक यहाँ पर सब कुछ ठीक रहा, लेकिन एक घटना घट गई, भूत का हाथ। हुआ यह कि बेगुनकोदर railwaystation पर साल 1967 में एक रेलवे कर्मचारी ने स्टेशन पर महिला का भूत देखने का दावा किया था। इतना ही नहीं, यह भी अफवाह फैली कि महिला की मौत उसी स्टेशन पर एक ट्रेन दुर्घटना में हो गई थी। इसी बीच उस समय एक और चौंकाने वाली घटना हो गई थी। बेगुनकोदर के तत्कालीन स्टेशन मास्टर और उनका परिवार रेलवे क्वार्टर में मृत अवस्था में पाया गया था। इसके बाद लोगों ने दावा किया इसके पीछे उसी भूत का हाथ है। स्टेशन के कर्मचारी भाग गए। आसपास के लोगों के साथ-साथ कहा जाता है रेलवे अधिकारी भी रिस्क नहीं लेना चाहते थे। बस फिर क्या था, railwaystation के सभी कर्मचारी धीरे-धीरे भाग गए। घटना के बाद लोग इस तरह से डरने लगे कि सूरज ढलने के बाद यहाँ कोई रुकना नहीं चाहता था। भूतिया railwaystation. लोग इतना डरते थे कि शाम होते ही स्टेशन और आसपास के इलाकों से भाग जाया करते थे। इन घटनाओं के बाद इसे भूतिया railwaystation कहा जाने लगा। रेलवे ने कई महीनों तक यहाँ रेलवे कर्मचारियों का रखने की कोशिश की, लेकिन कोई भी यहाँ किसी हालत में काम नहीं करना चाहता था। स्टेशन पूरी तरह बंद। इतना ही नहीं, इस स्टेशन पर भूत की बात पुरुलिया जिले से लेकर कोलकाता और यहाँ तक कि रेलवे मंत्रालय तक पहुंच चुकी थी। आखिरकार प्रशासन को ये स्टेशन पूरी तरह बंद करने की घोषणा करनी पड़ी। 42 सालों तक बंद रहा। फिर यहाँ ट्रेनों का रुकना भी बंद हो गया था, क्योंकि डर के मारे न तो कोई यात्री यहाँ उतरना चाहता था और न ही कोई इस स्टेशन पर ट्रेन में चढ़ने के लिए ही आता था। इन सब का परिणाम यह हुआ कि यह 42 सालों तक बंद रहा और फिर आखिरकार साल 2009 में तत्कालीन रेल मंत्री ममता बनर्जी ने एक बार फिर इस स्टेशन को खुलवाया। करीब 10 ट्रेनें रुकती हैं, लेकिन अब भी रेलवे के एक भी स्टाफ को पोस्टिंग नहीं दी गई है।
वर्तमान में इस railwaystation को एक प्राइवेट फर्म द्वारा मैनेज किया जाता है। फिलहाल यहाँ करीब 10 ट्रेनें रुकती हैं।